श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दोस्तों, सात मार्च फाल्गुन मास की पूर्णिमा तिथि का उपाय पूज्य गुरुजी pandit pradeep जी मिश्रा का विधिवत रूप से विस्तार पूर्वक हम आज की इस वीडियो में जानने वाले हैं। पूर्णिमा तिथि का उपाय किस प्रकार से करना चाहिए, होली का दहन सात मार्च को किया जाएगा, वहीं साथ ही में पूर्णिमा तिथि पड़ रही है। ऐसे में पूज्य गुरुजी pandit pradeep जी मिश्रा का बताया गया विधिवत रूप से विस्तार पूर्वक इस उपाय को हम पहले अच्छे से समझेंगे, उसके बाद आप यह उपाय करिएगा। कैसे करना है, किस प्रकार से करना है। वहीं धतूरे वाला उपाय पूज्य गुरुजी pandit pradeep जी मिश्रा ने अपनी कथा के दौरान कई बार बताया है। साथ ही में अगर यह उपाय पूर्णिमा तिथि को किया जाए तो विशेष कृपा, विशेष महत्व इसका पूज्य गुरुजी pandit pradeep जी मिश्रा ने अपनी कथा के दौरान कई बार बताया है। तो आइए जानते हैं पूज्य गुरुजी pandit pradeep जी मिश्रा का धतूरा वाला उपाय पूर्णिमा तिथि को आपको कैसे करना है। देखिए, सबसे पूर्व आपको क्या करना होगा कि एक धतूरा आपको लेना है, एक धतूरा ले लीजिएगा। एक धतूरा लेने के बाद में एक शुद्ध लोटा जल, और यह धतूरा मंगलवार के दिन पूर्णिमा तिथि को आपको किसी भी नज़दीकी शिव मंदिर में लेकर चले जाना है। शिव मंदिर में लेकर जाने के बाद किस प्रकार से आपको इस उपाय को विधिवत रूप से करना है, आइए विस्तार पूर्वक इस उपाय को समझते हैं। देखिए, जो आप, आप अपने साथ धतूरा लेकर आए हैं उसे शिवलिंग के ऊपर इस वाले स्थान पर आपको सबसे पूर्व अर्पित करना है। किस प्रकार से करना है, शिव मंदिर में जब आप एक शुद्ध लोटा जल और धतूरा लेकर आए, उसके बाद ओम नमः शिवाय मंत्र का आपको 111 बार जप करना है। 111 बार ओम नमः शिवाय मंत्र का जप करते हुए मंगलवार के दिन पूर्णिमा तिथि को होलिका दहन से पहले कुछ इस प्रकार से आपको, अगर आप यह उपाय कर लेते हैं पूरी श्रद्धा भाव से, तो विश्वास मानिएगा बाबा महाकाल की अपार कृपा आपको प्राप्त प्राप्त होगी। साथ ही में आपके जो भी इच्छा मनोकामना है जो लंबे समय से पूर्ण नहीं हो पा रही है, बहुत उपाय करने के बाद भी आपके कार्य सिद्ध नहीं हो पा रहे हैं, तो यह छोटा सा उपाय पूरी श्रद्धा विश्वास के साथ पूर्णिमा तिथि को फाल्गुन मास की इस होलिका दहन से पहले आपको एक बार इस उपाय को अवश्य कर लेना है। शुद्ध लोटा जल एक धतूरा जो आप अपने साथ लेकर आए हैं उसे शिवलिंग के ऊपर 111 बार ओम नमः शिवाय मंत्र का जप करते हुए आपको शिवलिंग के ऊपर अर्पित कर देना है। उसके बाद श्री शिवाय नमस्तुभ्यम ओम नमः शिवाय मंत्र का जप करते हुए शिव जी को विधिवत रूप से विस्तार पूर्वक जल अर्पित कर दीजिएगा। शुद्ध लोटा जल जो अपने आप अपने साथ लेकर आए हैं, इस धतूरे के साथ जो शुद्ध लोटा जल आप अपने साथ लेकर आए, बिल्कुल पतली धार से आपको शिव जी को जल अर्पित करना है। इतना करने के बाद कुछ देर मंदिर में बैठकर ओम नमः शिवाय मंत्र का जप करिएगा। आपकी इच्छा मनोकामनाओं को आपको नंदी महाराज के कानों में कह देना है, वह सब पूर्ण होगी। साथ ही में बाबा महाकाल की अपार कृपा आपको प्राप्त होगी।